हेलो गाइस, क्या आपने फ़ोटो खींच लिया है और उसका बैकग्राउंड आप हटा के उस फ़ोटो को कहीं और सेट करना चाहते हैं, या फिर उस बैकग्राउंड के पीछे आप कुछ और लगाना चाहते हैं, या फिर कोई बैकग्राउंड अच्छा वाला बैकग्राउंड आप उस फ़ोटो के पीछे लगाना चाहते हैं, तो कैसे हम उसको रिमूव करेंगे? यदि आपको मैं बता दूं, आप किसी ऐप को डाउनलोड करके यदि आप हाथ से करते हैं या फिर ऑटोमेटिक भी होता है कहीं, लेकिन वो अच्छे तरीके से बैकग्राउंड रिमूव नहीं हो पाता है, तो उसको बहुत ही क्लियर, बहुत ही सुंदर तरीके से कैसे उसका बैकग्राउंड रिमूव करें, तो आज वीडियो आपके लिए खास है। तो उस मैं एक तरीका बताने वाला हूँ इस वीडियो में, और वीडियो लास्ट तक देखिएगा। उस तरीके को मैं ऐसा बताऊंगा कि यार आप इतने अच्छे तरीके से, इतना क्लियर तरीके से आप वीडियो का बैकग्राउंड हटाएंगे, आपके फ़ोटो पे ज़र्रा भर इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आपका फ़ोटो जस का तस रहेगा और बेहतरीन ढंग से उसका बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। बस नहीं चलाना पड़ेगा। आप कई ऐप देखे होंगे जो कि आप ऑटोमेटिक करने के बाद भी कुछ हिस्से जो आपके शरीर के बॉडी पार्ट के हों छूट जाते हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि उस तरह का आपको कुछ भी नहीं करना है, बस फ़ोटो को अपलोड कर देना है। अपलोड करके आपको एकदम क्लियर बैकग्राउंड वाला आपका इमेज प्राप्त हो जाएगा, आप उसको कहीं पे भी लगा सकते हैं। यदि वीडियो अच्छी लगेगी तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा और साथ में वीडियो भी शेयर कर दीजिएगा यार। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो प्यारे दोस्तों, आप यहाँ क्रोम पे आ जाएंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे बीजी, बी और जी, स्मॉल लेटर भी, भी लिख लिख सकते हैं या कैपिटल लेटर दोनों में लिख सकते हैं। बीजी लिख देंगे। यहाँ पे पहला वाला ऊपर वाला जो ऑप्शन है उसको चूज़ करके इस तरह से आएंगे तो यहाँ पे पहला वाला जो ऑप्शन है रिमूव इमेज बैकग्राउंड, तो इसको आप क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको इसके पेज पे लेके चला जाएगा और फिर आप यहाँ से इमेजेस को यहाँ से देखिए अपलोड इमेज, यहाँ से जब आप अपलोड इमेज पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से एक इमेज अपलोड हो जाती है। तो यहाँ से आप जो इमेज है यहाँ ब्राउज पे क्लिक कर लेंगे। ब्राउज पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सारी इमेजेस दिख जाएंगी। तो कोई समय एक इमेज ले लेता हूँ यहाँ से, तो चलिए कोई एक चूज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप एक बात ध्यान रखिएगा, आप यहाँ पे जो भी इमेज डालेंगे वो पीएनजी फॉर्म की जो इमेजेस रहेगी वही यहाँ पे सपोर्ट करेगी। तो पीएनजी फॉर्म की ही फ़ोटो आप लीजिएगा, नहीं तो कहेंगे कि भाई ने गलत ऐप बता दिया है, गलत गलत वेबसाइट बता दिया है, ताकि सही से नहीं फ़ोटो का बैकग्राउंड इरेज हो रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि जो जेपीजी फॉर्म का फ़ोटो था मैंने उसको चूज कर लिया है और यह कुछ है थोड़ा सेकंड टाइम ले रहा है। आपका इंटरनेट यदि फास्ट रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है, जल्दी हो जाता है। यदि आपका इंटरनेट फैसिलिटी थोड़ा स्लो है तो थोड़ा टाइम लगता है, तो आप थोड़ा सा इंतज़ार कर लेंगे तो बहुत ही इजी तरीके से अच्छा एकदम इमेज पा जाएंगे आप। तो यहाँ से देखिए एब्सोल्युटली हो चुका है। तो देखिए कितने खूबसूरत अंदाज में यार बैकग्राउंड रिमूव हो गया है, ज़र्रा भी आप यहाँ पे कमी नहीं पाएंगे। तो यहाँ से आप यहाँ डाउनलोड वाले पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड एच टी मत करिएगा और डाउनलोड नहीं होता है। यहाँ से डाउनलोड पे खाली क्लिक करके आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करके मैं चलिए दिखा देता हूँ। यहाँ से फ़ोटो में, फ़ोटो पे जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इसमें नहीं एल्बम में जाएंगे तो यहाँ लास्ट थर्टी डेज वाले में यहाँ पे ये वाला इमेज है। अब इसके साइड साइड में आपने यूट्यूबरों को देखा होगा कि यह लाइन खींची रहती है, वह कैसे लगाते हैं, तो उसको भी लगाना बहुत ही इजी है। तो इस तरह से जब आप कर लेते हैं फ़ोटो को, तो एक ऐप और है, आ, उसका नाम है, यहाँ देखिए पिक्सल, यहाँ पे क्लिक करेंगे ओके पे, और यहाँ से आप देख सकते हैं इसको डिलीट कर लेंगे। ये फ़ोटो मेरा पहले था तो इसको हम यहाँ से जनरली अच्छे से डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के बाद आप यहाँ से देखिए ओके करेंगे, यहाँ प्लस वाला आइकन पे जाएंगे और फ्रॉम गैलरी से एक वही फ़ोटो हम चूज़ कर लेंगे जो हम बैकग्राउंड जिसका रिमूव किए हैं। तो यहाँ से हम इसको सही वाले पे ऑप्शन पे क्लिक करके इसको थोड़ा बड़ा कर लेंगे और यहाँ पे बीच वाले पे आप यहाँ चले जाएंगे, यहाँ स्ट्रोक लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करके ऑन कर देंगे और यहाँ से इसको थोड़ा सा बढ़ा देंगे और यहाँ कलर आप चेंज करके देख सकते हैं कि कुछ इसी प्रकार से आपने यूट्यूबरों को देखा होगा कि इस तरह से उनके फ़ोटो पे लगा रहता है। तो यहाँ से सेव एज ए इमेज पे क्लिक करके आप यहाँ से सेव कर सकते हैं। चलिए मैं फिर एक बार गैलरी में दिखा देता हूँ कि किस तरह से जो मेरा फ़ोटो बना है वो किस तरह से बना। आप देख सकते हैं कितने बेहतरीन ढंग से फ़ोटो एडिट हो चुका है, इसका बैकग्राउंड रिमूव हो गया है। अब इस फ़ोटो को जहाँ भी लगाएंगे आसानी से लग जाएगा, आपको बैकग्राउंड रिमूव करने की ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों।